हेलो दोस्तों, let's crack it की explainer सीरीज़ में आप लोगों का स्वागत है और इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे World Bank द्वारा जारी की गई Remittance Report के बारे में। ठीक है, तो Remittance का मतलब आप लोग समझते होंगे, एक परिवार है जो कि low and middle income countries के अंदर रहता है, उसमें से एक बंदा दूसरी देश में चला गया, डेवलप्ड कंट्री में चला गया और वहाँ पर जा कर के अच्छा वर्क कर रहा है। वर्क करने के बाद अपनी फैमिली को यहाँ पर पैसा वापस भेजता है, तो बेसिकली उसको हम Remittance कहते हैं। ये और भी टाइप का हो सकता है, बट ये आपकी जनरल फॉर्म आपकी बनती है। ठीक है, तो वो जो पैसा भेजा जाता है उस पैसे को कहते हैं Remittance. ओके, और Remittance नहीं हो सकता अगर माइग्रेशन नहीं होगा। अगर ये बंदा दूसरे डेवलप्ड कंट्रीज़ की तरफ को नहीं जाता, यानी माइग्रेट नहीं करता, तो ये जो पैसा वापस है Remittance का, ये नहीं भेजा जाता। ठीक है, तो World Bank ने बताया कि किस कंट्री में सबसे ज़्यादा Remittance आता है, मतलब कौन है जो सबसे ज़्यादा पैसे वापस भेजते हैं, ठीक है, कहाँ से सबसे ज़्यादा पैसा वापस आता है। तो ये सब चीज़ें प्री के हिसाब से और मेंस के हिसाब से दोनों के लिए इंपॉर्टेंट हो जाती हैं और इसी से ही डेवलपमेंट भी होता है। ओके, तो आदमी जा कर के डेवलप्ड कंट्रीज़ में वर्क करता है और पैसा भेजता है, तो इन जो low and middle income countries हैं उसमें भी फ़ायदा देखने के लिए मिलता है। तो देखते हैं कि क्या-क्या चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं रिपोर्ट के अंदर। आप देखें तो resilience COVID nineteen crisis through a migration lenses, यहाँ पर इसका कहने का मतलब ये है, आपने देखा होगा कि 2020 जो है वो पूरा कोविड नाइन्टीन में निकल गया और कोविड के दौरान ऐसा था कि लगता था कि जो Remittance है, जो पैसा आएगा वो पैसा कम हो जाएगा, मतलब लोग कम पैसा भेजना शुरू करेंगे low and middle income countries में, बट ऐसा कुछ नहीं हुआ, पैसे के अमाउंट में कोई कमी देखने के लिए नहीं मिली। तो World Bank के द्वारा यहाँ पर ये जो रिपोर्ट है वो जारी की गई। साथ में जो इसकी सहायता है वो की K N O M A D ने। तो के इसके बारे में आप लोग देख लीजिएगा कि ये जो है एक तरीके से एक्सपर्टीज़ है जो कि बताती है कि किस तरीके से माइग्रेशन और डेवलपमेंट और नॉलेज, मतलब उस पर पॉलिसीज़ और नॉलेज को जो आपका उस पर एक्सपर्टीज़ देने का काम World Bank को इसका है। तो ये बताती है कि किस तरीके से काम होगा, क्या क्या, ये इसके एम है, जानने की ज़रूरत नहीं है। ऑलराइट, <clears throat> ओके, तो रिपोर्ट के हिसाब से जो World Bank की Migration and Development Brief ये 34 नंबर की आई, not important. Despite COVID-19, remittance flow remained resilient in 2020, registering a smaller decline at previous projected. कहने का मतलब ये है कि आप यहाँ पर देखिए, ये रहा 2019 के अंदर इंडिया के अंदर, इंडिया के अंदर बात नहीं कर रहा हूँ मैं, बात कर रहा हूँ सभी low and middle income countries की, सभी low and middle income countries की, सभी जितनी अफ्रीका की हैं, एशिया की हैं, ठीक है, साउथ ईस्ट एशिया सबकी, उन सब के अंदर टोटल मिलाकर के 548 बिलियन यहाँ पर आए थे Remittance के रूप में। ओके, तो ये 2019 का सिनेरियो था। 2020 में आप देखेंगे तो 540 बिलियन यहाँ पर आए, तो केवल 1.6% का जो है यहाँ पर डिक्लाइन हुआ है। तो 548 से 540 हो गया, सिर्फ जो 8 बिलियन डॉलर का फ़र्क यहाँ पर आया Remittance में, कोई बड़ा फ़र्क नहीं दिखा in spite of, despite of COVID nineteen crisis. Okay, तो ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है कि जो रेजिलिएंट वर्ड यहाँ पर बताया गया है उस वर्ड का मतलब ये है कि केवल बहुत ही थोड़ा सा डिक्लाइन हुआ है, ज़्यादा डिक्लाइन नहीं हुआ है। ओके, तो ये रिपोर्ट यहाँ पर दी गई। इसके बाद Remittance क्या होता है मैंने आपको बता दिया। और Remittance एक बहुत बड़ा सोर्स है, बहुत बड़ा सोर्स है ऑफ इनकम का for the people in low income and developing nations. तो जो लोग पैसा वापस भेजते हैं इनकम लो इनकम कंट्रीज़ में, उनके लिए ये बहुत बड़ा सोर्स है इनकम का। और आप देखेंगे कि एक होता है FDI, और FDI से भी ज़्यादा पैसा Remittance के थ्रू इंडिया के अंदर आता है या अलग अलग low and middle income countries के अंदर आता है। <clears throat> ये देखिए, low and middle income countries की मैं बात कर रहा हूँ। 2019 में 548 बिलियन डॉलर यहाँ पर आए थे, जो कि घट करके 2020 में हो गए 540। तो जो 8 बिलियन का डिफरेंस है, कोई बड़ा डिफरेंस नहीं है, सिर्फ point zero O sorry one point six percent का डिक्लाइन यहाँ पर देखने के लिए मिला है। और राइट, तो बाकी का डाटा नहीं देखना, जो तीन गोले यहाँ पर बनाए हैं सिर्फ उन्हीं को देखना है। उसके बाद आप देखें, दो चीज़ें यहाँ पे देखनी है। Low and middle income countries के अंदर <clears throat> जो पैसा यहाँ पर आता है वो पैसा आपका कई तरीके से आ सकता है। उनमें से दो तरीके हैं, एक है Remittance और एक है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। तो आप देखिए ये जो डॉटेड डॉटेड लाइन है ये FDI को दिखाती है। अब FDI क्या था कि 2019 तक देखें तो FDI से ज़्यादा अमाउंट आता था, FDI से बहुत ज़्यादा अमाउंट आता था यहाँ तक आप देखें तो। लेकिन फिर क्या हुआ कि जो Remittance है वो बढ़ना शुरू हो गया, Remittance लोग पैसा ज़्यादा भेजने लगे, ठीक है। ये देखिए, आप देखिए तो 2019 में जब मैं यहाँ पर आऊँगा तो Remittance से आने वाला अमाउंट हमारे पास ज़्यादा हो जाएगा और FDI से आने वाला अमाउंट कम हो जाएगा। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि इन्वेस्टमेंट में लोग जो है वो कम पैसा यहाँ पर भेज रहे हैं, Remittance के अंदर लोग ज़्यादा पैसा यहाँ पर भेज रहे हैं। ऑलराइट, उसके बाद आप देखिए कि सभी low and middle income countries की प्रोफाइल अगर निकालें तो इंडिया में सबसे ज़्यादा Remittance आता है, यानी कि इंडिया के लोग जो बाहर जाकर के रहते हैं वो अपने घर पर सबसे ज़्यादा पैसा भेजते हैं, इंडिया में सबसे ज़्यादा पैसा भेजते हैं। ऑलराइट, और इंडिया में 83 बिलियन डॉलर यहाँ पर भेजे गए 2020 के दौरान। ओके, और पिछले साल से सिर्फ 0.2% का फॉल यहाँ पर देखने के लिए मिला। तो ये जो तीन पॉइंट हैं उनको याद रखना है। दूसरे नंबर पर चाइना और तीसरे नंबर पर मैक्सिको, इन तीनों कंट्रीज़ को याद रखना है। उसके बाद आप देखें ईस्ट एशिया और पैसिफिक रीजन में चाइना को याद रख लेना। साउथ एशिया में थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है, <clears throat> जैसे इंडिया यहाँ पर तो मैंने आपको बता दिया, साउथ एशिया में भी और ओवरऑल सारी low income and middle income countries के अंदर सभी में ये हालत है कि इंडिया में सबसे ज़्यादा Remittance आता है। उसके बाद पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, ठीक है। तो शुरू के तीन नाम याद रखने ना काफ़ी है। तो साउथ एशिया की मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ। अफ्रीका में देखना नाइजीरिया को सबसे ज़्यादा Remittance यहाँ पर आता है। उसके बाद आप देखें एक होता है Remittance आउटफ्लो। Remittance आउटफ्लो क्या होता है? जैसे इंडिया है, <clears throat> अब इंडिया में तो Remittance इनफ्लो हुआ है, दूसरी कंट्री से आया है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो है वो कहाँ से आया, ठीक है, दूसरी कंट्रीज़ के अंदर, इंडिया में, पाकिस्तान में, बांग्लादेश में, नाइजीरिया में, ठीक है, सब जगह किसने सबसे ज़्यादा पैसा भेजा, तो वो भेजा यूनाइटेड स्टेट्स ने, ठीक है, यूएस अमेरिका ने यहाँ पर सबसे ज़्यादा पैसा भेजा है। 68 बिलियन डॉलर का Remittance दूसरी कंट्रीज़ को भेजा गया है वहाँ के रेसिडेंट्स के द्वारा, ठीक है।
फिर यूएई आता है, सऊदी अरबिया आता है, स्विट्ज़रलैंड आता है, जर्मनी, चाइना। तो आप समझिए कि यूनाइटेड स्टेट्स में जो एच वन बी वीज़ा वाले जो बंदे हैं वो जा कर के रहते हैं तो वो पैसा वापस भेजते हैं। UAE, Saudi Arabia, Gulf countries, इन सभी में जा कर के जो ऑयल एक्सप्लोरेशन का काम यहाँ पर होता है वो सब इंडियंस ही करते हैं और वो पैसा वापस भेजते हैं। तो वो पैसा वापस भेजना Remittance हो गया। इस वजह से आपको देखे देखने के लिए मिलेगा कि Remittance आउटफ्लो जो है वो यूनाइटेड स्टेट्स से ज़्यादा होता है, फिर यूएई और सऊदी अरब का नंबर आता है। तो ऐसा क्यों हुआ कि 2019 में तो 548 था, ठीक, और 2020 में 540 हो गया। कोविड नाइन्टीन के दौरान भी, कोविड नाइन्टीन के दौरान भी लगभग अमाउंट सेम रहा, ऐसा कैसे हो गया? Reason for the steady flow of remittance, पहला है अलग अलग सरकारों ने स्टिमुलस दिए, तो यूएसए की सरकार ने स्टिमुलस दिया होगा तो उन लोगों को जो पैसा वहाँ पर मिला होगा वो उन्होंने घर भेजा होगा। बात समझ में आ रही है। That resulted in the better than expected economic condition in the host country. तो जैसा लगता था कि नहीं भेजा जाएगा वो पैसा, बट जब उन्हें फिस्कल स्टिमुलस मिला तो यहाँ पर पैसा भेजने की शुरुआत हुई। ओके, दूसरा, कैश की जगह डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन की तरफ चले गए और इन्फॉर्मेशन इनफॉर्मल की जगह फॉर्मल चैनल्स का यूज़ किया जाने लगा। ठीक है, तो इन चीज़ों को भी आपको समझना है कि कैश की जगह डिजिटल फॉर्म में जाएंगे तो पैसा ट्रांसफ़र करने में बिल्कुल भी देरी नहीं लगेगी। दूसरा, इनफॉर्मल चैनल्स के ज़रिए ज़्यादा देर लगती है, फॉर्मल चैनल्स के ज़रिए काम एकदम से होते हैं। ओके, तो ये चीज़ समझनी है। फिर cyclical cyclical movement in oil prices and currency exchange rates. तो ऑयल प्राइसेस से क्या मतलब भाई, यूएई में ऑयल प्राइसेस तो देखे जाते हैं, यूएई, सऊदी अरबिया जो गल्फ़ कंट्रीज़ हैं वहाँ पर जो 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 माइग्रेट करके लोग यहाँ पर रहते हैं इंडिया के, जो Remittance को वापस भेजते हैं, उनके लिए तो ऑयल ही सब कुछ है। ऑयल जिस तरीके से प्राइस स्टेबिलिटी होगी नहीं होगी उस तरीके से पैसा भेजा जाएगा। ज़्यादा ऑयल प्रोड्यूस होगा, ज़्यादा इनकम होगी तो ज़्यादा पैसा भेजा जाएगा। तो इस साल हमें देखने के लिए मिला कि प्राइस जो ऑयल के हैं वो काफ़ी ज़्यादा हाई भी रहे और जिस वजह से आपको देखने के लिए मिलेगा साइक्लिकल मूवमेंट्स भी हुई। तो करेंसी एक्सचेंज रेट्स, ये सब चीज़ें भी डिफाइन करते हैं किस तरीके से करेंसी एक्सचेंज रेट यहाँ पर आप देखेंगे Remittance को इम्पैक्ट करता है, तो उसके लिए आप इकोनॉमी सेक्शन को पढ़ सकते हैं। उसके बाद आप देखेंगे कि सऊदी अरब ने लगातार जो फॉरेन वर्कर्स हैं उनके नंबर को कम कर दिया है। तो नंबर कम करेगा तो फिर Remittance भी कम आएगा। आप देखिए लगातार जो ग्रोथ है वो कम होती चली जा रही है। पहले लगभग 85 आपका जो 100 और उसके आगे भी आप तीन ज़ीरो लगाइए, ठीक है, तब जा कर के इतने वर्कर्स यहाँ पर होते थे और अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कितने वर्कर्स हायर किए जाते हैं। ओके, तो ये चीज़ आपको देखने को मिलेगी, जब वर्कर्स कम तो फिर पैसा भी कम भेजा जाएगा। तो आने वाली सिचुएशंस में हमको देखने के लिए मिलेगा। ये तो 2019 का डाटा है, ठीक है, तो 2019 का डाटा है, अभी इम्पैक्ट देखने के लिए मिलेगा 2022-23 में। ओके, तो ये चीज़ आपको समझनी है। लास्ट स्लाइड है और जो भी पॉइंट्स बताए बस वही काम के हैं। इंडिया में सबसे ज़्यादा Remittance आता है, यूएस सबसे ज़्यादा Remittance आउटफ्लो करता है, सऊदी अरब ने अपने वर्कर्स को जो है कम करना शुरू कर दिया है, चाइना दूसरे नंबर पर आता है, ठीक है, Remittance में, और और राइट, तो ये सब चीज़ें आपको यहाँ पर पता होनी चाहिए और माइग्रेशन के बिना Remittance का कोई इंपॉर्टेंस नहीं रह जाता। ओके, तो thanks for watching, take care.